सबसे पहले मैं आपको क्लियर करके बता दूं, आज है 28 अक्टूबर और 11 सितंबर को बायबिट, ओकेएक्स, Bitget Exchange और कई सारे एक्सचेंजेस को इंडियन गवर्नमेंट ने बैन कर दिया। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लाइव प्रूफ दिखाएंगे, आप इजीली बायबिट एक्सचेंज का अकाउंट बना पाएंगे और आप वेरीफाई भी कर पाएंगे। आप देख सकते हैं कि मेरा वेरीफाई है। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारी चीजें बताऊंगा। एक्चुअली मैं दो दिन परेशान हुआ इस के चक्कर में और आज वेरीफाई हुआ। तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है और किस तरीके से आपको वेरीफाई करना है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एप्लीकेशन डाउनलोड करने में सभी को प्रॉब्लम हो रही है। तो हमने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप Bitget Exchange, बायबिट, ओकेएक्स जितने सारे एक्सचेंजेस आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको यूएसए का जीमेल बनाना पड़ेगा। अब आप बोलेंगे यार यूएसए का जीमेल कैसे बनता है, उसकी भी ऑलरेडी वीडियो हमने डाली हुई है। जीमेल नहीं बनाना चाहते कोई दिक्कत नहीं, आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाना, वहां पर हमने तीनों एप्लीकेशन डाल दिया, आप क्लिक करके इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, अब चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं कि हम अकाउंट कैसे बनाएंगे। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, काफी मेहनत किया यार, बस एक लाइक के लिए, ठीक है, आपका एक लाइक हमें बहुत सपोर्ट करता है, प्लीज लाइक कर देना और शेयर भी कर देना उन दोस्तों के पास जिनका अकाउंट नहीं बन रहा। मैं पूरी गारंटी के साथ बोल रहा हूँ अकाउंट बनेगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना। एक चीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना आपका अकाउंट बना या कोई प्रॉब्लम आ रही है, कमेंट करके जरूर बताना ताकि मुझे भी पता चले। यहाँ पर एक चीज मैं आपको पहले ही क्लियर करके बता देता हूं। सबसे पहले मैं गूगल क्रोम पे जाऊंगा, वहां से हम आईडी क्रिएट करेंगे, ठीक है, न्यू आईडी बनाएंगे, वेरिफिकेशन करेंगे, उसके बाद हम एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे। आप एप्लीकेशन में भी ट्राई कर सकते हैं, बट एप्लीकेशन में प्रॉब्लम आती है, क्रोम से इजीली हो जाता है। सो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप ऐसे करेंगे तो आपको थोड़ा भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर मैं आपको अपने प्ले स्टोर में दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर Bitget exchange, Bitget wallet, Bybit, OK exchange सब कुछ है, ठीक है। तो आपको यह प्ले स्टोर पे कैसे मिलेगा वीडियो को लास्ट में मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमको अपने गूगल क्रोम में जाना है। गूगल क्रोम में जाने के बाद में आपको सर्च करना है बिटगेट, ठीक है। जैसे आप सर्च करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बिटगेट की ऑफिशियल वेबसाइट आ गई है। आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में सबसे पहले यहाँ से हम अकाउंट बनाएंगे, उसके बाद में प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करके हम रजिस्टर्ड करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो दो ऑप्शन है, ठीक है, साइन अप और लॉगिन का। तो हमको न्यू अकाउंट बनाना है तो हम साइन अप पे क्लिक करते हैं। तो जैसे हम साइन अप पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो ऑप्शन आ चुका है, पहला ईमेल आईडी, दूसरा मोबाइल नंबर। तो आप दोनों के थ्रू बना सकते हैं, ठीक है, ईमेल आईडी चाहे मोबाइल नंबर, यह डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो जैसे मैं ईमेल आईडी पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर नहीं, मैं मोबाइल नंबर से बनाना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं मोबाइल नंबर पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर हमको अपना मोबाइल नंबर डालना है, चलिए मोबाइल नंबर डाल देते हैं। हमने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया। अब यहाँ पर हमको एक पासवर्ड सेट करना है, ठीक है। आप देख सकते हैं कि यह बता रहा है आठ कैरेक्टर से बत्तीस कैरेक्टर का होना चाहिए और इसमें मतलब कैपिटल लेटर अल्फ़ाबेट में होना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या क्या सपोर्ट करेगा वह सारी चीज़ें नीचे यहाँ पर ओनली सपोर्टेड ये सारी चीज़ें दी हुई है। तो चलिए यहाँ पर हम एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड डाल देते हैं। ओके, आप देख सकते हैं कि हमने एक पासवर्ड डाला और चारों पर टिक हो गया, यानी जो हमारा पासवर्ड है वह सही है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग भी है, अच्छा भी है। अब हमको इस बॉक्स पर क्लिक करना है, फिर उसके बाद में क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर देना है। अब जैसे हम क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर यह कैप्चा आएगा, तो हमको कैप्चा पहले यह वाला सेलेक्ट करना, उसके बाद में यह वाला, फिर यह वाला, ठीक है। अब हमको ओके करना है। एक्चुअली वेरीफाई करना पड़ता है कि हम ह्यूमन नहीं हैं। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो हम ओटीपी डाल देते हैं, देखते हैं मोबाइल नंबर पे ओटीपी आया या फिर नहीं आया। ओके, तो यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, ओटीपी हम डाल देते हैं double two triple one nine. Okay, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा अकाउंट है वो बन के रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है वेरीफाई नाउ और लेटर का, तो हम वेरीफाई नाउ पर क्लिक करते हैं, ठीक है। अब जैसे हम वेरीफाई नाउ पर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह आइडेंटिटी मांग रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं आइडेंटिटी मांग रहा है। आप देख सकते हैं कि यह बता रहा है कि अगर आप अपनी आइडेंटिटी वेरिफिकेशन कर लेते हैं तो आप विड्रॉल भी कर पाएंगे, क्रिप्टो डिपॉजिट भी कर पाएंगे, मतलब पी टू पी ट्रेडिंग भी कर पाएंगे, सारी चीज़ें हैं। और आप देख सकते हैं कि वेरिफिकेशन रिक्वायरमेंट के लिए क्या है, एक गवर्नमेंट आईडी लगेगा, ठीक है, डॉक्यूमेंट लगेगा और आपका फेस वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। और रिव्यू में कम से कम सिक्सटी मिनट लग सकते हैं, एक घंटे के आसपास लग सकते हैं। तो आपको वेरीफाई नाउ पर क्लिक करना है, वेरीफाई पर क्लिक करना है, ठीक है। अब जैसे हम क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो ऑप्शन है, ठीक है। तो पहले में रिपब्लिक ऑफ इंडिया सेलेक्ट है, तो दूसरे में हमको क्लिक करना है, यहाँ से हमको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, इंडिया सेलेक्ट कर लेना है, इंडिया। ओके, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह बोल रहा है कि आधार कार्ड या तो फिर पैन कार्ड या तो पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, हमको कुछ सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब हम कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। अब जैसे हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह बोल रहा है कि लेट्स गेट यू वेरीफाई, ठीक है। तो यहाँ पर हम कर देते हैं ऑल, ठीक है, हमको ऑल करना है, ठीक है। ऑल करने के बाद में हम कंटिन्यू पर क्लिक कर देते हैं। अब जैसे हम क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यह हमसे आधार नंबर पूछ रहा है, ठीक है, आधार कार्ड पूछ रहा है वेरिफिकेशन के लिए। तो चलो हम अपना आधार नंबर डाल देते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने आधार नंबर डाल दिया। अब हम सेंड वेरिफिकेशन कोड पर क्लिक करते हैं। अब जिस मोबाइल नंबर से हमारा आधार कार्ड लिंक है उस पर एक ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो हमको ओटीपी यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर ओटीपी आ चुका है, मैं ओटीपी डाल देता हूँ eight three eight two eight three eight two zero seven. Okay, हमने ओटीपी डाल दिया। अरे यार गलत हो गया क्या, eight three eight two zero seven.
अरे यार ऐसा कैसा, मैं तो सही डाल रहा हूँ, पता नहीं यार रॉन्ग ले रहा है। तो चलो हम अगेन रिसेंड कोड पर क्लिक करके दोबारा ओटीपी ले लेंगे। हम रिसेंड कोड पर क्लिक करते हैं, दोबारा ओटीपी आ जा भाई, आ गया OTP one double four one double four three two three. Okay, code काहे नहीं ले रहा है।
अब दोस्तों जो मुझे प्रॉब्लम आ रही थी, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने आधार कार्ड डाला, इंडिया सब कुछ शो हो रहा था, बट जब हम आधार कार्ड डाल के ओटीपी डाल रहे थे तो ओटीपी एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। ओटीपी सही हम डाल रहे थे, ओटीपी आ भी रही थी, बट ओटीपी नहीं ले रहा था। तो हम काफी परेशान हुए। उसके बाद हम एप्लीकेशन में भी जाके ट्राई किया, एप्लीकेशन में भी नहीं हुआ, तो हम दो दिन रुके, ठीक है। तो आपको अगर ऐसा कुछ प्रॉब्लम होता है तो आपको एक से दो दिन रुक जाना है, ठीक है। एक से दो दिन यानी चौबीस घंटे बाद ट्राई करना आपका इजीली हो जाएगा। आप देख सकते हैं। तो एक दिन बाद मैं ट्राई करता हूं, जैसे हो जाता है उसके बाद मैं वीडियो स्टार्ट कर देता हूं रिकॉर्डिंग। आप देख सकते हैं कि मैं अपना फेस देता हूं, क्योंकि आधार कार्ड का ओटीपी देने के बाद हमको अपना फेस वेरिफिकेशन भी करना पड़ता है। आप देख सकते हैं कि मैंने फेस वेरिफिकेशन किया, सारी चीजें कंप्लीट किया, अभी यहाँ पर पेंडिंग में है। तो पाँच से दस मिनट बाद मैं दोबारा चेक करता हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वेरीफाई हो गया है और आप डेट भी देख सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि यह छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती तो please like share channel subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।